नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं Mukesh Jani. मेरी चैनल पे आप सभी भाई बहनों का हार्दिक स्वागत करता हूं। सभी के लिए शुभकामना, शुभेच्छा, भगवान भोलेनाथ सभी की मनोकामना पूरी करें। दोस्तों, मेरा ये वीडियो आपको दीपावली के बाद मिलता है तो भी आप ये उपाय पूरी साल में कभी भी कर सकते हैं। दोस्तों, आज हमारे घर में हमारे साथ रहने वाली एक मामूली चीज़, जिसे हम मामूली समझते हैं, वो चीज़ हमारी तकदीर बदल सकती है। कुछ टोटके करते हैं, कुछ उपाय करते हैं और अगर कुछ गलती कर देते हैं तो हमें बर्बाद भी कर सकती है। बात कर रहा हूँ दोस्तों हमारे घर में झाड़ू की, जो हमारे घर में रहता है वो झाड़ू। दोस्तों, वीडियो में मैं बताता हूँ दीपावली से पहले कौन से दिन आपको झाड़ू लेना है और घर लाने के बाद वो झाड़ू के साथ क्या-क्या उपाय करने हैं। पूरी साल आपके घर में बरकत बनी रहे। दोस्तों, कुछ छोटी-छोटी गलतियां कर देते हैं हम अनजाने में, जो गलती की वजह से हमारे घर में से बरकत कम होती जाती है। दोस्तों, झाड़ू की कुछ ऐसी जानकारी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, शायद आपके साथ बहुत कम लोगों ने शेयर की होगी। चैनल पे पहली बार आए हैं, मेरा यह पहला वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाली ऑल नोटिफिकेशन बेल दबाइए ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। वीडियो देखने के बाद कमेंट बॉक्स में जय श्री राम अवश्य लिखे। दोस्तों, भगवान श्री राम का नाम लिखे बिना आप वीडियो बंद नहीं करेंगे, चैनल छोड़ के जाएंगे नहीं। दोस्तों, झाड़ू भूलकर भी झाड़ू को आपकी बेड के नीचे ना रखें। आप जहाँ सोते हैं, आपके शयन कक्ष शयन कक्ष में, आपके बेडरूम में, आपकी बेड के नीचे झाड़ू को कभी ना रखें। ये गलती कभी ना करें, बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं आप अगर ऐसी गलती करते हैं तो। झाड़ू को छत के ऊपर कभी ना रखें, खुले आसमान के नीचे झाड़ू को कभी ना रखें। छत साफ करने के लिए आप झाड़ू ले जाते हैं तो छत साफ करने के बाद आप झाड़ू को घर में ले आए। घर के बाहर खुले आसमान के नीचे झाड़ू रखने की गलती कभी ना करें दोस्तों।
झाड़ू को कभी भी पैर से दूर ना करें, पैर से दूर ना करें। अक्सर मैंने देखा है घर में कभी कुत्ते या तो बिल्ली घुस जाती है या तो कोई पशु आ जाता है तो बहनें झाड़ू मार के दूर करती है झाड़ू से। ये गलती आप कभी ना करें। झाड़ू से कोई भी पशु को ना मारे। झाड़ू पशु पक्षी को मारना ही नहीं चाहिए, मगर स्पर्श भी ना करवाए, ऐसे ऊंचा करके पशु को दिखाए भी ना। झाड़ू खास करके हाथ में लेके उल्टा पकड़े भी नहीं। हो सके तो साल में एक बार दो बार कोई भी मंदिर आपकी आजू बाजू में है वहाँ झाड़ू का दान अवश्य करें। अगर आप कर सकते हैं तो झाड़ू का दान अवश्य करें। झाड़ू जब खरीद कर लाते हैं दोस्तों तो कभी दो झाड़ू ना लाए, या तो एक झाड़ू खरीदे या तो तीन झाड़ू एक साथ में खरीदे। दो झाड़ू एक साथ में कभी ना खरीदे। अगर आपको दो झाड़ू की ज़रूरत है तो एक आज खरीदे, दूसरा कल खरीदे, वैसे दो झाड़ू खरीद कर ले आए। शनिवार और मंगलवार झाड़ू खरीदने के बेस्ट दिन है। शनिवार और मंगलवार झाड़ू खरीदना शुभ माना गया है। झाड़ू को घर से बाहर कब करें, बहुत बड़ा क्वेश्चन है ये। ग्रहण, जब भी ग्रहण लगता है तब आप अपना पुराना झाड़ू घर से बाहर करें, वैसी जगह पे रख दे घर से बाहर थोड़ा दूर कहीं कोई पेड़ के नीचे, कि जहां किसी के पेड़ के नीचे झाड़ू ना आए आपका। ग्रहण के दिन आप ग्रहण के बाद झाड़ू घर से बाहर कर सकते हैं, और घर से बाहर करना है तो शनिवार के दिन घर से झाड़ू को बाहर अवश्य कर दे। शनिवार के दिन आप झाड़ू को घर से बाहर कर सकते हैं। गुरुवार और शुक्रवार, गुरुवार के दिन आप मंदिर में झाड़ू रख सकते हैं, मगर गुरुवार और शुक्रवार ये दो दिन खास ख्याल रहे, घर से बाहर ना करें झाड़ू को। नया झाड़ू जब खरीद के लाते हैं आप, अगर दीपावली से पहले मेरा ये वीडियो आपको मिल जाता है तो धनतेरस के दिन नया झाड़ू घर पे खरीद के लाए। झाड़ू घर ले आने के बाद हल्दी, थोड़ा दूध मिला के हल्दी से झाड़ू को तिलक करें, उसका हैंडल जहाँ से पकड़ते हैं आप, हैंडल से थोड़ा नीचे तिलक करें, पहले वहाँ एक लाल धागा बांध दे। एक रात के लिए आप झाड़ू को कोई भी काम में ना ले, नए झाड़ू को दीपावली के दिन, मतलब ये झाड़ू से सफाई नहीं करेंगे दीपावली के दिन, नया झाड़ू लाके घर में रख दे, तिलक करे, लाल धागा बांध ले, थोड़ा जीरा ले, एक दो चुटकी जीरा जो रसोई घर में रहता है वो वाला जीरा, मसाला वाला, दो चुटकी जीरा, एक दो चुटकी जीरा झाड़ू के नीचे रख दे। दूसरे दिन नए झाड़ू से, धनतेरस के दिन आप नया झाड़ू खरीद के लाए, काली चौदस के दिन सुबह में वो नए झाड़ू से वो जीरे को आप घर से बाहर करें। घर के मुख्य द्वार को कभी भी झाड़ू से साफ ना करें, कपड़े से साफ करें। रसोई घर में जो जूठा पड़ा है अगर कोई भी जगह, झाड़ू ना लगाए, पोछे से साफ करें, कपड़े से साफ करें। दोस्तों, शनिवार और मंगलवार आप नया झाड़ू खरीद सकते हैं। धनतेरस के दिन झाड़ू लाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, पूरी साल आपके जीवन में धन की समस्या नहीं आएगी, माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर अवश्य बनेगी। दिवाली के बाद मेरा ये वीडियो आपको मिलता है तो मंगलवार और शनिवार दो में से कोई भी दिन झाड़ू लाके ये सभी प्रयोग आप कर सकते हैं। बस दोस्तों, आज यहीं पे मेरी बात को विराम देता हूँ। वीडियो के अंत तक आप सभी मेरे साथ बने रहे। सभी भाई बहनों का शुक्रिया, धन्यवाद, वंदे मातरम।